Hello friends, my name is Hemant. आज हम REASONING में एक नया टॉपिक Venn diagram पढ़ेंगे। इसमें जो आज हम पढ़ेंगे बेसिक पढ़ेंगे Venn diagram का, और इसके बाद जो वीडियो आएगी उसमें हम सेट ऑफ क्वेश्चन करेंगे Venn diagram के जो एग्जाम में आए हुए हैं। आप इस वीडियो को पूरा देखें ताकि आप जो क्वेश्चन है उनको ईजिली कर सकें। और अगर वीडियो आपको पसंद आती है तो आप इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आपको और भी वीडियो का प्रॉफिट मिल सके। तो शुरू करते हैं। Venn diagram जो होता है इसमें आपको तीन चीज़ों के बारे में दिया होगा और उनको आपको किसमें रिप्रेजेंट करना होगा, डायग्राम के थ्रू रिप्रेजेंट करना होगा। ठीक है, तो हम इसमें टाइप पढ़ेंगे, उसके बाद नेक्स्ट आपको समझ में आते जाएगा। तो शुरू करते हैं। पहला टाइप क्या है, जब when all three are different to each other, यानी कि जो भी थ्री तीन चीज़ें आपको दी गई होंगी वो एक दूसरे से बिल्कुल अलग होंगी। जैसे एग्जाम्पल में आप देखेंगे सॉलिड, लिक्विड, गैस, तो आप देखेंगे कि ये सॉलिड, लिक्विड, गैस इनका आपस में कोई भी संबंध नहीं है, तीनों एक दूसरे से अलग हैं। तो एक टाइप आपका यह है। और नेक्स्ट एग्जांपल देखिए जीप, बस, ट्रक। आप देखेंगे जीप, बस, ट्रक, इनका भी संबंध नहीं है, ये बिल्कुल अलग है। और आप तीसरा एग्जाम्पल देखेंगे पेन, पेंसिल, मार्कर, ये तीनों चीज़ अलग हैं, तो इनका आपस में कोई संबंध नहीं है। जो पहला टाइप है Venn diagram का वो ये है, when all three are different to each other, तीनों एक दूसरे से अलग होंगे। नेक्स्ट देखेंगे यहाँ पे है when first belongs to second and second belong to third, यानी कि जो पहला है वो बिलोंग कर रहा है सेकंड को और सेकंड जो बिलोंग कर रहा है वो थर्ड को। जैसे एग्जांपल दिल्ली, इंडिया, एशिया, तो आप कह सकते हैं दिल्ली यहाँ आएगा और इसके बाद दिल्ली इंडिया के अंदर है, यानी कि दिल्ली बिलोंग कर रहा है इंडिया को और इंडिया आपका एशिया के अंदर है। ठीक है, समझ में आ गया होगा आपको। ठीक है, तो दिल्ली, ये दूसरा टाइप आपको समझ में आ गया होगा, when first belongs to second and second belongs to third. आपको 10 टाइप यहाँ पे याद करने हैं, सिंपल से इजी है, Venn diagram आसानी से हो जाता है, आप एक बार देखेंगे आपको समझ में आ जाएगा। नेक्स्ट टाइप है when first and second are entirely different to each other but belongs to third. तो यहाँ पे आप देखेंगे कि फर्स्ट और सेकंड ये आपका क्या है, एक दूसरे से इंटायरली डिफरेंट है, यानी कि एक दूसरे से इनका कोई भी संबंध नहीं है, लेकिन ये बिलोंग करेंगे थर्ड को। जैसे एग्जाम्पल में आप देखेंगे हस्बैंड वाइफ फैमिली, तो हस्बैंड आपका यहाँ आ जाएगा, हस्बैंड और वाइफ एक दूसरे से बिल्कुल अलग है, ठीक है, लेकिन ये एक फैमिली के अंदर आते हैं, फैमिली आ जाएगा, फैमिली के अंदर आते हैं, तो ये आपका एक एग्जाम्पल। दूसरा आप देखेंगे यहाँ पे, दूसरा यहाँ पे आप देखेंगे physics chemistry, physics chemistry science, तो फिजिक्स और केमिस्ट्री एक दूसरे से बिल्कुल अलग है, लेकिन ये बिलोंग करते हैं किसको, साइंस को। तो साइंस के अंदर आपका फिजिक्स और केमिस्ट्री आ जाता है, तो साइंस आपका ये अलग हो जाएगा। ठीक है, समझ में आ गया होगा आपको। ठीक है, टाइप थ्री क्या है, नेक्स्ट टाइप पढ़ते हैं।
नेक्स्ट है when first second and third are partially related to each other, यानी कि पहला सेकंड और थर्ड जो होंगे एक दूसरे से पार्शली रिलेटेड होंगे, तो इंटायरली रिलेटेड नहीं होंगे, यानी कि पार्शली कुछ संबंध होगा। जैसे बॉयज स्टूडेंट प्लेयर्स, तो आप यहाँ पे बॉयज रखेंगे, यहाँ स्टूडेंट और प्लेयर्स, तो यहाँ पे आप कह सकते हैं कुछ बॉयज जो हैं वो स्टूडेंट होंगे, ठीक है। तो ये वाला पार्ट क्या दिखा रहा है, कुछ बॉयज जो होंगे स्टूडेंट होंगे, और ये पार्ट क्या दिखा रहा है, और ये आपका है कुछ बॉयज जो होंगे वो प्लेयर भी होंगे, खाली प्लेयर होंगे स्टूडेंट नहीं होंगे। और यहाँ पर आपको ये दिखा रहा है कुछ प्लेयर जो हैं वो स्टूडेंट होंगे, ठीक है। तो यहाँ पे प्लेयर गर्ल्स भी हो सकती हैं, इसलिए ये पार्शली रिलेटेड है। और जो ये बीच वाला पार्ट है ये आपको क्या दिखा रहा है, जो बॉयज हैं वो स्टूडेंट के होने के साथ साथ आपका क्या होंगे, प्लेयर भी होंगे। ये वाला पार्ट बीच वाला पार्ट दिखा रहा है। तो आपको समझ में आ गया, जो भी तीनों हैं ये ये पार्शली रिलेटेड है ईच अदर। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है when first and third are entirely different to each other but partially related to second। तो फर्स्ट और सेकंड जो होंगे इनके बीच में कोई भी संबंध नहीं होगा, ये इंटायरली डिफरेंट होंगे, यानी कि एक दूसरे से बिल्कुल अलग होंगे, लेकिन पार्शली रिलेट किससे करेंगे, सेकंड वाले से। जैसे आप देखेंगे teacher women second, women student, तो टीचर आपका ये आ जाएगा टीचर और स्टूडेंट, तो टीचर और स्टूडेंट बिल्कुल अलग है, आप देख भी सकते हैं टीचर स्टूडेंट तो नहीं हो सकता, ये बिल्कुल एक दूसरे से अलग है, यही टाइप फाइव है। लेकिन ये पार्शली रिलेटेड किससे होंगे, थर्ड से, सेकंड से। तो ये आपका ओमेन है, तो कुछ ओमेन जो है ये वाला पार्ट कुछ ओमेन टीचर हो सकती है ये दिखा रहा है, और कुछ ओमेन क्या हो सकते हैं, स्टूडेंट भी हो सकती है, लेकिन जरूरी नहीं है कि सारी ओमेन आपकी स्टूडेंट या टीचर होंगे, तो इसलिए ये बीच वाला पार्ट जो है ये आपका छूटा हुआ है। तो समझ में आ गया होगा, when first and third are entirely different, first और थर्ड जो इंटायरली डिफरेंट होंगे लेकिन ये पार्शली रिलेटेड होंगे सेकंड से। एक एग्जाम्पल और देखिए आप, ठीक है, एक एग्जाम्पल आपका कौन सा है, ये एग्जाम्पल है आपका क्लोथ्स फ्लावर वाइट, तो ये आपका क्लोथ्स हो गया, ठीक है, क्लोथ्स हो गया, और ये आपका फ्लावर हो गया, फ्लावर हो गया, और ये आपका व्हाइट। तो यहाँ पर भी आप देखेंगे कुछ क्लोथ्स जो होते हैं वो व्हाइट हो सकते हैं और कुछ फ्लावर भी व्हाइट हो सकते हैं, लेकिन जरूरी नहीं है व्हाइट हमेशा क्लोथ्स और फ्लावर होंगे, तो ये इसलिए बीच वाला पार्ट आपका छूटा हुआ है। समझ में आ गया होगा आपको कि कैसे ये टाइप फाइव है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट ये है when first belongs to second but third is partially related to first and second. तो आपका इसने क्या बोला, जब फर्स्ट बिलोंग करेगा आपको सेकंड से, ठीक है, फर्स्ट जो होगा वो इंटायरली बिलोंग करेगा सेकंड से, लेकिन थर्ड जो होगा वो पार्सली होगा फर्स्ट और सेकंड से। तो पार्सली आपको यहाँ दिख रहा है और पार्सली ये दिख रहा है। तो इसका एग्जाम्पल देखेंगे, मदर डॉक्टर, मदर डॉक्टर आपका लेडी, तो आपका यहाँ पे मदर आएगा बीच वाले में, ठीक है, इसको मैं थोड़ा सा रेज कर लेता हूँ, ठीक है, तो ये आपका मदर आएगा, ठीक है, मदर आएगा और मदर और ये आपका लेडी आएगा, ठीक है। जो भी मदर होंगी सारी सारी मदर लेडी होंगी, इसलिए वन वाला पार्ट जो है ये थर्ड के अंदर है, ठीक है। जो सारी मदर होंगी वो लेडी होंगी, ठीक है, ये तो बिल्कुल सही है। उसके बाद जो डॉक्टर है तो डॉक्टर आपका सेकंड, तो हो सकता है कुछ मदर जो है वो डॉक्टर हों, ठीक है, और कुछ लेडी जो हो, खाली लेडी जो हो वो डॉक्टर हो, ठीक है, वो मदर ना हो लेकिन डॉक्टर हो। समझ में आ गया होगा आपको ये कैसे रिलेट कर रहा है। टाइप सिक्स, नेक्स्ट टाइप देखते हैं। नेक्स्ट टाइप है when first belongs to second but third is partially related to second, ठीक है, यानी कि फर्स्ट जो बिलोंग कर रहा है टाइप सिक्स का ही है, उसमें क्या हो रहा है, जो तो थर्ड हो रहा था वो फर्स्ट से भी पार्शली बिलोंग कर रहा था, लेकिन यहाँ पर क्या है, फर्स्ट और सेकंड, फर्स्ट बिलोंग कर रहा है सेकंड से, लेकिन थर्ड पार्शली रिलेटेड है किससे, सेकंड से। तो एग्जाम्पल आपका इसमें क्या होगा, मदर फीमेल चिल्ड्रन, जो भी मदर होंगी वो सारी फीमेल होंगी, ठीक है, इसलिए फर्स्ट बिलोंग कर रहा है सेकंड को और सेकंड के अंदर है सारी फीमेल होंगी, लेकिन चिल्ड्रन जो होंगे वो मदर नहीं हो सकते, ठीक है, चिल्ड्रन, इसलिए ये जो है, लेकिन फीमेल हो सकती है चिल्ड्रन, इसलिए ये पार्शली बिलोंग कर रहा है सेकंड को। समझ में आ गया होगा आपको ये वाला भी टाइप, ठीक है। ये सारे टाइप आपको याद करने हैं और इजीली हो जाएंगे, और ये बहुत ही ईजी टॉपिक होता है REASONING का। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट है when first belongs to second but third is entirely different from these two. ये टाइप जो है इसमें फर्स्ट जो बिलोंग कर रहा है सेकंड को और जो थर्ड वाला है वो इंटायरली डिफरेंट है, यानी कि इसका फर्स्ट और सेकंड से कोई संबंध नहीं है। तो एग्जाम्पल यहाँ पर क्या लेंगे, यहाँ पर बॉयज गर्ल्स, यहाँ पे जी I R L हुआ, डबल आई आ गया, ठीक है, तो गर्ल्स और मेल्स, तो यहाँ पे आप कह सकते हैं यहाँ पे क्या होगा, जो भी बॉयज होंगे, तो जो भी बॉयज होंगे ये सारे मेल होंगे, ठीक है, बॉयज मेल होंगे, यानी कि बॉयज जो होंगे वो मेल के अंदर आएंगे, इससे बिलोंग कर रहे हैं, और जो थर्ड होगा, थर्ड यहाँ पर गर्ल्स होंगे, और गर्ल्स बिल्कुल इंटायरली अलग होगी यहाँ पे, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया होगा when first belongs to second and third is entirely different from these two, तो गर्ल्स जो हैं इससे इंटायरली डिफरेंट है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है when first and second are partially related to each other but belongs to third. तो यहाँ पर फर्स्ट और सेकंड जो है ये एक दूसरे से पार्शली रिलेटेड हैं, लेकिन किसको बिलोंग कर रहे हैं, थर्ड को। तो यहाँ पे इंजीनियर, गवर्नमेंट, ठीक है, इंजीनियर, गवर्नमेंट एम्प्लॉय और ह्यूमन बीइंग ऑप्शन है, ठीक है। ये इसका एग्जाम्पल आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे आप क्या रखेंगे, ये आपका इंजीनियर हो गया, तो कुछ इंजीनियर जो हो सकते हैं वो गवर्नमेंट एम्प्लॉय हो सकते हैं, ठीक है, ये पार्ट दिखा रहा है, ठीक है। कुछ इंजीनियर गवर्नमेंट एम्प्लॉय हो सकते हैं, लेकिन कुछ इंजीनियर जरूरी नहीं है वो गवर्नमेंट एम्प्लॉय हो। और यहाँ पर जो ये ये वाला पार्ट है ये दिखा रहा है कि गवर्नमेंट एम्प्लॉय सारे इंजीनियर नहीं हो सकते, ठीक है। तो ये आपके पार्शली रिलेटेड है, ठीक है, पार्शली रिलेटेड है, लेकिन किसके अंदर है, ह्यूमन बीइंग के, सारे क्या हैं, ह्यूमन बीइंग है। तो ये वाला पार्ट क्या दिखा रहा है, ह्यूमन बीइंग का, ठीक है। तो समझ में आ गया होगा कैसे ये टाइप है और आपको याद करना है, एक बार आप प्रैक्टिस करेंगे तो आपको हमेशा के लिए याद हो जाएगा। नेक्स्ट है, लास्ट टाइप है When first and second are partially related to each other but third is entirely different from these two, यानी कि फर्स्ट और सेकंड जो होंगे वो पार्शली रिलेटेड होंगे ईच अदर, मतलब एक दूसरे से, और थर्ड जो होगा वो इंटायरली डिफरेंट होगा, ठीक है, इन दोनों से। तो यहाँ पे आप लेंगे, यहाँ पे क्या होगा, इंजीनियर और गवर्नमेंट एम्प्लॉय, ठीक है, ये इंजीनियर हो गया, ये गवर्नमेंट एम्प्लॉय हो गया, ठीक है, वही है, ठीक है। ये कुछ इंजीनियर जो हो सकते हैं वो गवर्नमेंट एम्प्लॉय हो सकते हैं, लेकिन सारे इंजीनियर, ये वाला पार्ट जो दिखा रहा है, सारे इंजीनियर जो हो सकते हैं वो गवर्नमेंट एम्प्लॉय नहीं हो सकते, प्राइवेट भी हो सकते हैं। और यहाँ सारे गवर्नमेंट एम्प्लॉय इंजीनियर कुछ हो सकते हैं लेकिन बाकी नहीं, ये वाला पार्ट दिखा रहा है। और थर्ड क्या है, चिल्ड्रन, तो चिल्ड्रन बिल्कुल अलग हो गया, ठीक है, ये तो ना तो आपका क्या होंगे, इंजीनियर होंगे, ना ही गवर्नमेंट एम्प्लॉय होंगे, ठीक है, समझ में आ गया होगा, ठीक है, ये टाइप क्या है। तो यहीं पर ये बेसिक आपका खत्म होता है, ये कोई लंबा टॉपिक नहीं है, सिंपल सा टॉपिक है और इजी टॉपिक है। इसके बाद हम नेक्स्ट वीडियो में जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आए हैं वो करेंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो आप इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें चैनल को, और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you so much.